इस्रेल ने इरान की सीरिया वाली फैक्टरी के परखच्चे उड़ा दिये हैं। पहली हेलिकॉप्टर से कमांडो उतारे, फैक्टरी के गार्ड को मा डाला, इरानी आफिसर को उठा ले गए। उसके बाद मिसाइल से फैक्टरी को तहस नहस कर दिया। अब इस्रेल चुप है और इरान बदले की आग में जल रहा है। दुनिया इवर की एक्सपर्ट इस बात की आशेंका जाहिर कर रहे हैं कि जिस तरह से अपने दो आफिसर्स के मारे जाने पर इरान ने इस्रेल पर तीन सो ड्रोन और मिसाइल से हमला किया था इरान इस बार भी कुछ ऐसा ही कर सकता है। पहाड की खोव में आईडी एफ का सबसे बड़ा आपरेशन इरान का स्लिपर सेल भी देखकर रह गया दंक। इसरेल इरान जंग पुरे जोरो पर है। इसरेली डिफेंस फोस हमाज के लड़ाकों को चुन चुन कर मार रही है। एक जगह बरसा बारूत धूए में तबदील हो तब तक दूसरी जगह धमाके से गाजा ही लूटता है। 11 महीनों से हमास लड़ाकों की तलाश में इसरेल सिर्फ गाजा पर ही हमले नहीं कर रहा है। तहरा, लिबनान, यमन, सिर्या को भी टारगेट कर रहा है और हमास लड़ाकों की तलाश में कतर, काहिरा, संयुक्त और अब अबिराद से लेकर लंद तक मुसाद के एजेंट फूल आउन एक्टिव हैं। अब देख चुके हैं कि कैसे हमास चिफ इसमाईल हानिया को मुसाद ने इरान के घर में घुसकर मारा। मक्सा सिर्फ हानिया की हत्या नहीं था। समर्थन कर रहे इरान को चेताउनी थी। इस्राइल क्लियर कर चुका है कि हमास के खात्मे की राह में जो भी आएगा अपनी मौद का जिमेदार खुद होगा अब ताजा हमला सिरिया पर दीखिए सिरिया के मसफ शेत्र में मौझूद साइन्टिफिक रिसर्च सेंटर पर इस्रेली डिफेंस फोस पहले एयर स्ट्राइक करती है यह इसलिए क्योंकि सिरियाई सेना यहां अपने अतिरिक्त सैनी को पूप नहीं भेज सके फिर ग्राउंड आपरेशन के लिए इस्रेली कमांडो हेलिकॉप्टर से उतरते हैं कमांडो सेंटर के गार्ड को मारते हैं यहां मौझूद दो चार इरानी अफसरों को उठा ले जाते हैं सेंटर के यंत्रों और दस्तावेजों को भी अफसरों के साथ ले जाते हैं इसके बाद मिसाइल अटाइक से सेंटर को निस्तों नाभूत कर देते हैं एक्सियोस के मताबिक 2018 में हिजबुला और सीरिया के साथ मिलकर ये अंडरग्राउड फैक्ट्री बनाई गई इरान ने पहाड के अंदर इस फैसलिटी को बनाया ताकि इसरेली एर स्ट्राइक से बचा जा सके मिसाइल फैक्ट्री को लिबनाद सीमा के खरी बनाया गया था ताकि हिजबुला को आसानी से हत्यार पहुँचाया जा सके सिरियाई टीवी ने इस हमले का पूरा ग्राफिकल वीडियो बनाया है ये केमिकल लिसस सेंटर है जिसका इस्तेमाल इरान और सिरिया दोनों मिल कर करते हैं इस इलाके में अक्सर सिरियाई सरकार के अधिकारियों और इरानी रिवोलोशनरी गार्ट के अफसरों की मिटिंग होती है माना जा रहा है कि जिन इरानी अफसरों को इस्रेली फोस ने अगवा किया है वो अलग-अलग चीजों के एक्सपर्ट है सिरिया के मस्यफ और हमा इलाके में एरान समर्थी तातंगी समुहों के लोग रहते ही ये हमला 9 सितंबर का है इस हमले से मस्यफ और हमा इलाके के 10 बिल्डिंग ब्लॉक्स पूरी तरह से खत्म हो गए मिसाइल फैक्टरी पर आचानक हमले से सिरियाई गाट्स हैरान रहके कहा जा रहा है कि मस्यफ और हमा का ये रिसर्च सेंटर असल में डोन्स और रॉकेट बनाने के काम आते थी इसरेली सेना की ओर से की गई रेड पिछले कुछ वर्षों में इरान और सिरिया के खलाफ पहला ग्राउड ऑपरेशन है इस फैक्टरी की तबाही इरान सिरिया समित हिजबुला के लिए बड़ा जटका है क्योंकि यहां मिडियम रिंज की 60 मिसाईले बनाई जाती है रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि आपरेशन को लेकर इसरेली सरकार चुप है क्योंकि इसरेल नहीं चाहता कि वो कुछ ऐसा कहे जिसे एरान या सिरिया भड़क जाए इसरेल के इस उपरेशन में 15 मिलीटरी साइट्स को चार्गेट बनाया गया जिसमें 18 लोग मारे गये हैं और 37 लोग जखमी हुए हैं 7 अक्टूबर 2023 जब हमास ने इसरेल में घुसकर 1200 लोगों का खतल कर दिया और 251 लोगों को बंधक बना लिया उसके बाद इसरेल की ओर से ये अब तक के सबसे सहसिक मेशन में से एक है इस मेशन में इसरेल ने अपनी और आने वाली मिसाईलों के सप्लाई लाइट भी काट दी रिपोर्ट के मताबक सिरिया में इसरेल ने जहां रिट की वो एक अंडरगाउन मिसाईल कार खाना है इसरेल ने इसे नश्ट कर दिया अमेरिका और इसरेल के दावे के मताबिक ये मिसाइल फैक्टरी एरान ने बनाई थी इरान के विदेश मंत्राले ने हमले की निंदा की है रिपोर्ट के मताबिक इसरेल वाई उसेना की पिशिष्ट एकाई शाल डैंग ने एर स्ट्राइक और रेड को अंजाम दिया यह उपरेशन बेहद सवेदन शील था ऐसे में बाईडन प्रशासन को पहले ही इसकी सूचना दी गई थी अमेरिका ने इस उपरेशन पर कोई आपक्ती ने भी चटाई इसरेल ने कई एर स्ट्राइक के जरिये पहले भी इरानी मिसाइल फैक्ट्जियो को तबाह किया है सिरिया के मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इसरेल ने जहां हमला किया है वहां इरान और सिरिया मिलकर केमिकल हत्यार बनाते थी क्या होते हैं केमिकल हथियार Organization for the Prohibition of Chemical Weapons यानि OPCW के मताबिक केमिकल हथियार इतने घातक होते हैं कि ये पल भर में हजारों लोगों को मौद की नीन सुला सकते ही और साथ ही उन्हें अलग अलग बिमारियों के प्रभाव से तिल तिल कर मरने को मजबूर कर सकते ही 2023 में केमिकल वेपन के वाच डॉग यानि OPCW ने घोश्रा की थी कि अमेरिका आखरी देश था जिसके पास ये हथियार मौजूद थे और इन्हें निश्ट किया जा चुका है 1997 के केमिकल वेपन कन्वेंशन के मताविक इसमे श्रामिल सभी देशों को सितंबर 2023 के आखर तक सभी केमिकल हथियारों को निश्ट करना था इरान के इस सेंटर पर इसरेल के हमले के बाद ये भी सवाल उठ रहे हैं कि क्या इरान बैन के बावजूद केमिकल हथियारों का प्रोड़क्शन कर रहा है यहां आपको कुछ सबसे खत्रनाक केमिकल हथियार के बारे में जरूर जाना चाहिए नर्व एज़न्ट सबसे खातक केमिकल हथियार छोटी से डोल्ज पल भर में जान ले सकती है चोकिंग एज़न्ट दम घोटने वाला केमिकल हथियार बलड एज़न्ट ब्लड सेल पर हमला करते हैं दम घोट देते हैं ब्लिस्टिंग एजेंट शरीर पर फफोले हो जाते ही व्यक्ति अंधा हो जाता है जान भी जा सकती है रॉयट कंट्रोल एजेंट आंग मूम स्कीन फेपड़े में जलन पैदा करते ही सेरिया की केमिकल फैक्ट्री पर इस्रेली हमले की जानकारी अगर अमेरिका को थी और उसने इसे छिपाया तो अब इरान के पास कोई तर्क नहीं है कि वो केमिकल हत्यार बनानी की बात पबूल करे और इस्रेल के खिलाफ हमला बोलते वैसे इस साल सेरिया में मौझूद इरान के समर्थन वाले आतंकी समूहों पर इस्रेल ने 43 एर स्ट्राइक किये हैं सेरिया में इस से पहले इस्रेल ने 1 अपरेल 2024 को दमिश्क में हमला किया था इस हमले में इरानी रिवलॉशनेरी गाड के 7 सदस से और 6 सिरियाई नागरिक मारे गए थे इस्रेल ने इस हमले में खुद के हाथ होने की बात से इनकार किया लेकिन इस्रेल पर हमला कर दिया 300 जोन और मिसाईले डाग दी इसरेल दुनिया के उन देशों में से है जो किसी भी खत्रे को आने से पहले ही खत्व कर देता है इसके लिए उसे चाहे किसी देश के अंदर अपनी सेना ही क्यों न भेजनी पड़े इसरेल युद भले ही हमास के खिलाफ लड़ रहा है लेकिन ये समझना बहुत जरूरी है कि 11 महीनों की लड़ाई में अपने से किसी भी सतर पर तुलना के खाबिल नहीं समझने वाले हमास का सफाया क्यों नहीं कर पाया है इसका जवाब पुरी दुनिया चानती है और वो ये है कि इसरेल के हर दुश्मन को इरान का समर्थन हासिल है इरान ये सालों से करता रहा है इरान मान करशदता है कि इसरेल का अस्तित्व अर्बों की जवीन पर खड़ा हुआ यहुदियों की घुसपैठ है यानि इस्रेल का समूलनाश इरान का मकसद है इसके लिए वो यमन के हूथी वी द्रोहियों को समर्थन करता है लिबनान के हिजबुला का भी समर्थन करता है यही हल सिरिया का है इरान सिरिया में उसके साथ है जो अमेरिका का विरोधी है इस्रेल का दुश्मन है